Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मैथ के कुछ क्वेश्चंस, वो भी Number System से रिलेटेड, क्योंकि काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि एनटीपीसी एंड ग्रुप डी के लिए Number System मैं शुरू करूं, तो आज से मैंने शुरू किया है। इसकी दो से तीन सीरीज़ आएगी, तो आप सारे सीरीज़ देख लीजिएगा, आपका Number System अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और हाँ, मैं पहले ही बता दूं, ये उन स्टूडेंट के लिए नहीं है जो Number System को काफ़ी अच्छे तरीके से बना लेते हैं, ये न्यू स्टूडेंट के लिए है जिनकी, जिन्हें बेसिक की ज़रूरत है, तो ये बिल्कुल बेसिक से है, आप इसे देख के अच्छे से समझ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन लिया है हमने कि एक संख्या का तीन चौथाई भाग का दो बटे तीन बराबर क्या होगा। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। आप इसे ना x मान के अगर बनाएंगे तो बहुत ही सेटिस्फाइड तरीके से बनेगा और आपका आंसर एक बार में एकदम क्लियर आएगा। तो अगर आपने संख्या को x मान रखा है, का का मतलब होता है गुना ऑफ, तो एक संख्या का तीन चौथाई का मतलब क्या, तीन बटे चार, का का मतलब क्या होता है गुना, तीन बटे चार हमने लिया। अब कहता है तीन चौथाई भाग का मीन्स फिर गुना दो बटे तीन बराबर क्या होगा। अब इतना हमने लिख लिया, तो आप देखिए यहाँ पे थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, टू से कैंसिल हो जाएगा टू टाइम में, कितना आ गया आपका एक्स बाई टू आ गया। अब आपको यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है आंसर देखना है। कैसा है ऑप्शन है कि संख्या का हाफ, संख्या का वन बाई थर्ड, संख्या का एट बाई नाइन या फिर संख्या का सेवनटीन बाई ट्वेल्व। तो संख्या आपने क्या माना था एक्स, तो क्या आप इसे ऐसा लिख सकते हैं कि संख्या का यानी कि एक्स का वन बाई टू, क्योंकि इसे आप जब मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो फिर आपका एक्स बाई टू ही आ जाएगा। यानी हम इसे क्या कह सकते हैं, संख्या का वन बटे टू। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है क्वेश्चन कि किसी संख्या के एक तिहाई के एक चौथाई का दो बटे तीन छः है, तो वह संख्या क्या है। तो फिर से आप जैसे Number System का बस यही एक रूल है कि जैसे आपसे कहा जाए आप बिल्कुल वैसा ही करते जाइए। तो संख्या को आप ना x मान लीजिए। अब संख्या के एक तिहाई के, के बोले या का बोले गुना ही होता है, तो संख्या का एक तिहाई हमने किया का, फिर एक चौथाई, ठीक है, का दो बटे तीन, फिर दो बटे तीन हमने किया, इक्वल टू कितना ही दिया गया है, सिक्स दिया गया है। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, टू से कट करेंगे आप तो थ्री टाइम में सॉल्व हो जाएगा, ओके, कट जाएगा। अब यहाँ पे आ, क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना हो जाएगा आपका वन हंड्रेड एट हो जाएगा आपका आंसर। तो संख्या क्या हो गया कि वन हंड्रेड एट। अब इसी में ना एक दो चीजें और जान लीजिए आप।
कभी कभी तो यहीं तक लिमिट हो जाएगा कि वह संख्या क्या है, तो हमारा आंसर तो आ गया 108। इसी में एक लाइन और जोड़ दिया जाएगा कभी-कभी, अगर कह दिया जाएगा कि संख्या का तीन बटे चार क्या होगा, तो संख्या आपने 108 निकाला ना, उसका फिर आप तीन बटे चार निकाल दीजिए, चार से इसे कट कर दीजिए तो कितना 27 टाइम में कट हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा 81। फिर कभी-कभी कंडीशन क्या कह देगा कि संख्या का इतना परसेंट निकालिए, कोई भी परसेंट आपसे दे दिया जा सकता है। तो संख्या आपने निकाला 108, अब मान लिया जाए इसका 25% आपसे निकालने के लिए कह दिया, तो 25% निकाल लेंगे हम इसका, तो 25 से काट दिए चार बार में, फिर चार से काट दिए से 27 बार में, तो आंसर कितना आ जाएगा 27। तो इसमें कई तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो संख्या जब निकल गई तो उसके बाद जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा हम उसका आंसर इजीली दे सकते हैं। अगला है क्वेश्चन, कहता है कि अगर एक संख्या और उसके सप्तांश में अंतर 42 हो तो वह संख्या क्या होगी। अब देखिए फिर से मान लिया जाए कोई एक संख्या है और उसका सप्तांश, सप्तांश का मतलब होता है क्या, सातवां अंश, एक बटे सात, तो संख्या का सातवां अंश क्या हो गया, आप इसे एक्स बाय सेवन लिख सकते हैं। इन दोनों के बीच जो अंतर है ना वो कितने का है, बयालीस का है अंतर। तो अंतर का मतलब क्या, माइनस कर देंगे, x minus x by seven कर दीजिए और अंतर कितने का, बयालीस का। यहाँ पे इसे माइनस करेंगे तो एलसीएम ले लिया हमने, seven x minus x equal to कितना, फोर्टी टू हो गया। यहाँ बचेगा six x by seven equal to forty two, इसे कट कर दीजिए सेवन टाइम में, तो x का मान कितना आ गया, फोर्टी नाइन। तो चूंकि संख्या पूछा गया था तो संख्या कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन आंसर। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा दूसरे तरीके से आप बना सकते हैं, बट दोनों एक ही बात है, फिर भी आप देख लीजिए। क्या बोला, एक संख्या और उसका सप्तांश यानी कि संख्या का एक बटे सात, तो जिससे तुलना की जाती है, मैंने बहुत बार बताया आपको मैथ में, आप उसे ना आप सेवन ही मान लीजिए या फोर्टीन मान लीजिए, ऐसी संख्या जो कि उसके हर से कट जाए, तो आप ना संख्या को मान लीजिए क्या सेवन, तो संख्या का सप्तांश क्या हो जाएगा, यानी कि सात का एक बटे सात निकालेंगे तो कितना वन हो जाएगा रेशियो। अब इन दोनों के बीच अंतर कितने का, सिक्स एक्स का, एक्स इंक्लूड रहता है, और अंतर कितने का, बयालीस का। आंसर कितना, एक्स का मान कितना आ जाएगा आपका, सेवन। तो आपसे पूछा गया संख्या, तो संख्या को आपने सेवन एक्स माना था, तो सेवन एक्स यानी कि सेवन मल्टीप्लाई सेवन हो जाएगा, इक्वल टू आंसर कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन। तो आपको जो भी मेथड आपको अच्छा लगे आप ऐसे बना सकते हैं।
अगला है क्वेश्चन कि किसी संख्या का दो तिहाई उसी संख्या के सात बटे तीन से घटाया जाए तो परिणाम जो है संख्या से दो अधिक होगा, तो वह संख्या क्या है? बहुत ही सिंपल, बस जैसा कहता गया आप वैसा करते जाइए। चलिए संख्या को ना आप x मान लीजिए, तो चलिए x का दो तिहाई, चलिए दो तिहाई हमने कर लिया, उसी संख्या के सात बटे तीन, तो यानी कि x का सात बटे तीन से घटाया जाए, ठीक है, संख्या का जो दो तिहाई है उसी संख्या का अगर सात बटे तीन से घटाया जाए तो परिणाम ना संख्या से दो अधिक होगा। तो चलिए घटाते हैं, सेवन एक्स बाई थ्री में माइनस कर दीजिए टू एक्स बाई थ्री, तो जो परिणाम आता है वो क्या आता है, संख्या से दो अधिक आ जाता है। बस जैसा कहा हमने वैसा लिख दिया। अब आ, इसे सॉल्व कर लीजिए, एलसीएम कितना हो जाएगा थ्री, और यहाँ seven x minus two x तो कितना आ जाएगा five x equal to x plus two. Cross में कर दीजिए multiply, five x equal to यहाँ पे थ्री एक्स हो जाएगा और प्लस हो जाएगा सिक्स। चलिए आगे करते हैं सॉल्व, इसे जब इस साइड लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो two x equal to six, ये कट हो जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा थ्री। यानी कि आपसे पूछा गया था क्या कि संख्या क्या है, संख्या को हमने एक्स माना था, तो एक्स का मान कितना आ गया थ्री। आप इसे दूसरे वे में उस तरीके से भी बना सकते हैं कि जैसे क्या कहा, संख्या का दो तिहाई और उसी संख्या का सात बटे तीन, तो तीन और तीन का आप अगर एलसीएम लीजिएगा ना संख्या को मानने के लिए तो तीन ही आएगा। तो आप संख्या को अगर तीन मान लेते हैं तो तीन का दो तिहाई कितना हो जाएगा दो, और तीन का सात बटे तीन क्या हो जाएगा सात हो जाएगा। दोनों में अंतर कितने का, फाइव एक्स का ना। और ये क्या कहा क्या कि संख्या से दो अधिक आ जाता है अंतर, तो संख्या कितना था थ्री एक्स और इससे दो अधिक आ गया। ओके, तो आप इसे प्लस टू कर लेंगे। अब इसे इस साइड करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस होके two x equal to two, ये कट हो गया, एक्स का मान कितना आ गया वन। अब आपसे क्या पूछा कि संख्या, तो संख्या को तो हमने थ्री एक्स माना था, तो थ्री एक्स अगर पुट करेंगे वन इसमें तो आंसर कितना आ जाएगा थ्री। तो आपको जो भी इजी मेथड लगे आप उससे सॉल्व कीजिए। और हाँ, जितने भी क्वेश्चन मैं Number system में बताऊंगी आप देखने के बाद कोई भी बुक से आप उसे प्लीज़ सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा बनाने की, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, कहता है यदि किसी संख्या में से तैंतीस घटाया जाता है तो वह घटकर अपने पाँच बटे आठ के बराबर हो जाती है, तो वह संख्या क्या है। चलिए फिर से संख्या एक्स मान लेते हैं। क्या कहा, संख्या में अगर तैंतीस घटाया जाए, जैसा कहा जाए वैसा करते जाइए, तो तैंतीस घटा लिया हमने तो परिणाम क्या आता है कि वह घटकर, यानी कि चूंकि एक्स में तैंतीस घटाएंगे तो घटेगा ही ना, तो घटकर क्या हो जाता है अपना पाँच बटे आठ के बराबर। अपना का मतलब क्या, वो संख्या का, संख्या का पाँच बटे आठ हो जाता है घटने के बाद, तो दोनों क्या हो गया इक्वल।
चलिए अब क्रॉस में कर दीजिए मल्टीप्लाई, क्योंकि फाइव एक्स और यहाँ पे बटे एट हो जाएगा तो क्रॉस में हो जाएगा एट एक्स और यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ चौंसठ हो जाएगा, equal to five x, sorry दो सौ चौंसठ। चलिए अब यहाँ पे इक्वल टू हो गया, आप इसे इस साइड ले आइए तो ये माइनस में हो जाएगा तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स, और ये इधर चला जाएगा तो प्लस में हो जाएगा टू सिक्सटी फोर। अब इसे कट कर दीजिए थ्री से, तो कितने बार में कट जाएगा, एटी एट बार में कट जाएगा। आपसे क्या पूछा, संख्या, तो संख्या को आपने क्या माना था, एक्स, एक्स का मान आ गया अट्ठासी, अट्ठासी हो गया इसका आंसर। अब देखिए दूसरे वे में अगर उस तरीके से बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या कहा, अपना पाँच बटे आठ हो जाता है, तो संख्या का आठ बट, पाँच बटे आठ, तो संख्या को ना आप आठ एक्स मान लीजिए, तो घटने के बाद क्या हो गया, ये एट एक्स का फाइव बाई एट, यानी कि घट के कितना हो गया, फाइव एक्स हो गया घटने के बाद। अब देखिए संख्या था एट एक्स और घटा दिया हमने तो हो गया फाइव एक्स, यानी कितना घटाया आपने, थ्री एक्स घटाया और घटाया कितना, थर्टी थ्री, एक्स का मान कितना हो जाएगा इलेवन, तो संख्या कितना माना था हमने एट एक्स, यानी कि इसमें मान पुट करेंगे एट इंटू इलेवन, तो आंसर कितना आ जाएगा एटी एट। अगला है सवाल कि किसी संख्या का तीन बटे सात उस संख्या के चालीस परसेंट से बारह अधिक है, तो उस संख्या का साठ परसेंट कितना होगा। फिर वही काम करेंगे, संख्या का तीन बटे सात, ओके, उसी संख्या के चालीस परसेंट से बारह अधिक है, तो चालीस परसेंट को अगर हम कट करेंगे तो कितना ये हो जाएगा, तो संख्या का तीन बटे सात जो है संख्या का चालीस परसेंट से कितना अधिक है, बारह अधिक है, यानी कि दोनों का अंतर कितना हो जाएगा बारह। अब चलिए यहाँ पे हो जाएगा कितना, three x by seven minus two x by five equal to twelve. LCM ले लिया हमने दोनों को सॉल्व करने के लिए, तो कितना थर्टी फाइव हो जाएगा, यहाँ पे फिफ्टीन एक्स और यहाँ पे fourteen x equal to twelve, x by thirty five equal to twelve. अब क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव और ट्वेल्व हो जाएगा क्या मल्टीप्लाई, तो इसे सॉल्व कीजिए कितना आ जाएगा, चार सौ बीस आ जाएगा। अब ये क्या आ गया संख्या, तो संख्या पूछा नहीं था, क्या पूछा आपसे कि संख्या का ना साठ प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो चार सौ बीस का आप साठ प्रतिशत निकाल लीजिए, हो जाएगा ये आंसर। तो आंसर हो गया आपका टू फिफ्टी टू।
अगला है क्वेश्चन, कहता है कि जब किसी संख्या को 16 से गुना किया जाता है तो गुणनफल जो है दूसरी संख्या का 80 प्रतिशत हो जाता है। तो आपको पहली और दूसरी संख्या में अनुपात बताना है कि क्या होगा, यानी यहाँ पे दो संख्याएँ हैं। तो अगर कोई संख्या x हमने माना, पहली संख्या, इसे ना 16 से गुना किया जाता है तो इसका जो गुणनफल है वो दूसरी संख्या y मान लिया हमने, इसका 80 प्रतिशत हो जाता है। ओके, जैसा किया, जैसा बोला हमने वैसा कर दिया। इसे काट दीजिए आप 20 से, चार बार में और ये पांच बार में, ये फिर कट जाएगा कितना, चार बार में, तो क्रॉस में मल्टीप्लाई होगा तो ट्वेंटी एक्स इक्वल टू हो गया वाई। तो संख्या का रेशियो कितना आ गया, जिसके सामने जो होता है वही उसका मान होता है। तो y के सामने ट्वेंटी है तो इसका मान ट्वेंटी हो गया, और x के सामने कुछ नहीं तो क्या है वन, यानी कि रेशियो दोनों का कितना आ गया one is to twenty. Next है क्वेश्चन कि तीन क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग 87 है, तो आपको कहा जा रहा है कि बीच वाली संख्या क्या है। तीन क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग यानी कि लगातार, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से। तो अगर आप संख्या मानेंगे तो x मानेंगे, दूसरी संख्या को x प्लस वन मानेंगे और तीसरी संख्या को x प्लस टू। अगर फिर आगे की संख्या होती तो x plus three, x plus four, इस तरह से, क्योंकि कंटिन्यू है और ये एक प्राकृत संख्या है। अब तीनों का योग, अगर इन तीनों को जोड़ा जाए तो कितना हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस थ्री और योग कितना एटी सेवन। ये इधर जाके माइनस हो जाएगा और बचेगा कितना एटी फोर। कट कर दीजिए इसे, कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट। आपसे पूछा गया कि बीच वाली संख्या, तो बीच वाली संख्या तो ये हो गई ना, तो 28 में एक जोड़ देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा उनतीस। दूसरा रूल ये है कि जब आप जान रहे हैं कि लगातार संख्याएं हैं और जब भी लगातार संख्याएं होती है तो अंतर सबके बीच इक्वल होता है, और तीन संख्याएं हैं तो बीच वाली का संख्या का मतलब ही होता है आपका कि एवरेज, आपको बस एवरेज निकाल देना है। तो 87 योग है ना, तो आप इसका एवरेज कैसे निकालिएगा, बटे संख्या, कितनी संख्या है तीन, तो तीन से आप बस भागा दे दीजिए तो कितना आ जाएगा आपका 29, डायरेक्ट बीच वाली संख्या आ जाएगी इसका आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि यदि किन्हीं तीन क्रमागत विषम प्राकृत संख्या, इसके पहले क्या क्वेश्चन था, क्रमागत प्राकृत सम संख्या, यहाँ पे क्या आ गया टर्म विषम प्राकृत संख्या का योग 147, तो बीच वाली संख्या, यहाँ पे विषम आ सकता है, सम आ सकता है, तो यहाँ पे देख लीजिए ऐसे कंडीशन में पहली संख्या x मानेंगे तो दूसरी संख्या x प्लस टू। अब ऐसा मत सोचिएगा कि विषम है तो हमें यहाँ टू नहीं वन होना चाहिए था या थ्री होना चाहिए, नहीं, तो यहाँ पे फिर तीसरी संख्या x plus four, ऐसा इसलिए क्योंकि आप लगातार जब विषम संख्या लिखिए या सम संख्या लिखिए, सबके बीच क्या होता है, कंटिन्यू दो दो का अंतर होता है। इसीलिए अगर सम बोले तो भी हम ऐसा ही मानेंगे, विषम बोले तो भी हम ऐसा ही मानेंगे। अब तीनों का अगर हम योग कर दें तो कितना हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस सिक्स, और योग कितना दिया गया है one forty seven. Three x equal to ये इस साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस में, तो बचेगा वन फोर्टी वन। थ्री से कट कर दीजिए इसे, तो फोर्टी सेवन टाइम में कट हो जाएगा। फिर पूछा क्या बीच वाली संख्या, ये हो गई बीच वाली संख्या, यानी कि फोर्टी सेवन में टू अगर हम ऐड करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी नाइन आंसर। अब यहाँ पे देखिए, मैंने इसके पहले क्या बताया कि जब भी संख्या ऐसा रहे, कंटिन्यूअस हो, सबके बीच का अंतर इक्वल हो, तो अगर आपके पास योग पता है तो आप बस उसका बीच वाली संख्या निकालने के लिए उसका एवरेज निकाल दीजिए। तो 147 योग दिया गया है और अंतर क्या है, सबके बीच इक्वल है, दो दो का अंतर है या फिर एक एक का अंतर है, तो हम क्या करेंगे ना, बस संख्या से भाग देंगे। कितनी संख्या है, तीन, तो तीन से भागा दे दीजिए आप इसे, तो कितने टाइम में कट जाएगा, 49। तो ये निकल गया इसका डायरेक्ट डायरेक्ट बीच वाली संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किन्हीं तीन क्रमागत विषम प्राकृत संख्याएं जो तीन से विभाज्य है का योग 63 है तो उनमें सबसे बड़ी संख्या। अब देखिए थोड़ा सा क्या हो रहा है, अंतर हो रहा है। इसके पहले जो क्वेश्चन क्या क्या था कि तीन क्रमागत विषम संख्या का योग, यहाँ पे योग तो है उन तीनों का, कंडीशन क्या अप्लाई है कि वो जो है ना तीन से विभाजित होनी चाहिए, तो उसमें सबसे बड़ी संख्या। सबसे पहले एक बात समझ लीजिए, तीन से विभाजित बोला गया ना, मैं पहले तीन का टेबल लिख देती हूँ, बस इतना काफी आपको समझने के लिए। अब क्या बोला, तीन से विभाज्य होनी चाहिए और क्रमागत विषम संख्या। तो क्रमागत विषम का मतलब तो हम लोग समझते हैं क्या कि तीन, तीन के बाद पांच, पांच के बाद सात, ऐसा। लेकिन ये सभी तीन से तो विभाजित है नहीं। आपको ये भी ध्यान रखना है कि आने वाली जो विषम संख्या है अगली, वो तीन से विभाज्य होनी चाहिए। तो एक तो यहाँ से देखिए ये विषम संख्या, इसके बाद देखिए ये विषम संख्या, नौ के बाद जो विषम संख्या और भी आते हैं, ग्यारह आता है, तेरह आता है, लेकिन वो तीन से विभाज्य नहीं है। ध्यान क्या है आपको रखना कि तीन से विभाज्य होना चाहिए। तो इसके बाद देखिए पंद्रह, तीन से विभाज्य, फिर इक्कीस, ये भी तीन से विभाज्य, इसके आगे भी उसी तरह से चलेगा। अगर यहाँ पे सम की भी बात कही गई रहती तो भी वही कंडीशन रहता कि यहाँ पे तीन से विभाज्य होने वाली सम संख्या क्या, पहले छः, फिर उसके बाद बारह, फिर उसके बाद अट्ठारह, ऐसा चल रहा है। तो आपको क्या नजर आ रहा है, सम हो या विषम, इनके और इनके लगातार जो विषम संख्या आ रहे हैं दोनों के बीच का अंतर कितना, छह का। फिर आगे देखिए दोनों के बीच का अंतर कितना, छह का। यहाँ पे कितना है अंतर, छह का। अंतर इक्वल जा रहा है ना। अब सम भी रहता तो भी अंतर देखिए सिक्स सिक्स का ही जाता आपका।
तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, अगर आप पहली तीन से विभाज्य होने वाली संख्या अगर x मानते हैं तो दूसरी संख्या पता क्या हो जाएगी, x प्लस सिक्स, क्योंकि छः छः का अंतर जा रहा है। तीसरी संख्या x प्लस ट्वेल्व, छः में फिर और छः जोड़ेंगे तो क्या ट्वेल्व, इसके आगे की संख्या और रहती तो फिर बारह में छः और जोड़ते तो हो जाता कितना, x प्लस अट्ठारह। चूंकि तीन ही संख्याएं की बात की गई है तो बस हम इन तीनों को ले लेंगे। तीनों का योग, तीनों को जोड़िए तो कितना आ जाएगा, three x plus eighteen, okay, and equal to sixty three. Three x equal to ये इधर जाके हो जाएगा माइनस, कितना बचेगा फोर्टी फाइव। थ्री से कट कर दीजिए इसे कितना टाइम में, तो फिफ्टीन टाइम में ये कट हो जाएगा। आपसे क्या पूछा गया कि सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी है इसमें, x प्लस ट्वेल्व। अब यहाँ पे फिफ्टीन और प्लस ट्वेल्व हमने कर दिया, आंसर कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अगर इसमें क्या था सबसे छोटी संख्या, तो x का मान फिफ्टीन आ गया, वही आंसर हो जाता। बीच वाली संख्या वो भी निकाल लेते, कहता बड़ी और छोटी संख्या का अंतर वो भी निकाल लेते। चूंकि x का मान निकल गया तो हम कोई भी मान आराम से निकाल सकते हैं। अब आप इसे चाहो ना तो उस वाले मेथड से भी आप निकाल सकते हो डिवाइड करने, जो कि इसके पहले मैं बता रही थी। अब देखिए मैंने क्या कहा, लेकिन हमेशा कंडीशन ये रहना चाहिए कि अंतर इक्वल रहना चाहिए। तो यहाँ भी तो सभी संख्याओं के बीच अंतर तो इक्वल ही था, तो सबका योग अगर 63 है तो बीच, लेकिन हाँ ये बीच वाली संख्या निकलेगी, तो बीच वाली संख्या कितनी निकल जाएगी, संख्याएं हैं तीन, यानी कि बीच वाली संख्या कितनी निकल गई 21। अब यहाँ पे ये सेंटर वाली संख्या, तो इसके पहले वाली संख्या क्या हो जाएगी और इसके बाद वाली संख्या, तो पहले वाले के लिए आपको क्या करना होगा, छः माइनस करना होगा, तो कितना आ जाएगा आंसर पंद्रह। और इसके आगे वाली संख्या जाने के लिए आपको क्या होगा, प्लस छः करना होगा, तो कितना हो जाएगा आंसर आपका सत्ताईस। तो आपको जो अच्छा लगे आप उस मेथड से बनाएं। अगर इसमें तीन के जगह ऐसा दे दिया रहता कि वो पाँच से विभाज्य है, तो आपको पाँच का मैं यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल दे दे रही हूँ ताकि अगर कुछ क्वेश्चन बदल के पूछ दिया जाए तो आपसे दिक्कत ना हो। यहाँ पे देखिए पाँच का टेबल आप पहले लिख के समझ लीजिए, ये हो गया। अगर पाँच क्या कहता है कि विषम संख्याओं का योग या सम संख्याओं का, तो विषम देखिए क्या हो गया यहाँ पे, ये इनके बीच का अंतर देखिए कितना हो रहा है, दस दस का अंतर हो रहा है। यानी कि अगर आप संख्या मानेंगे तो पहली संख्या x, तो दूसरी संख्या x प्लस टेन, तीसरी संख्या x प्लस ट्वेंटी, इस तरीके से मानेंगे तो आपको कौन सा टेबल से विभाज्य है आपको उसके अकॉर्डिंग संख्या माननी होगी। अगला है क्वेश्चन, कहता है तीन क्रमागत संख्याओं का योग बीच वाली संख्या से 332 अधिक है, तो यह बीच का अंक कौन सा है। तीन क्रमागत संख्या लगातार कंटिन्यू, यानी कि एक संख्या x तो एक दूसरी हो जाएगा x प्लस वन और तीसरी x प्लस टू, चौथा रहता तो x प्लस थ्री, इस तरीके से, क्योंकि ये कंटिन्यू है। कहता है तीन क्रमागत संख्या का योग, तो योग हम करेंगे कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस थ्री, बीच वाली संख्या से कितना अधिक है? 332। बीच वाली संख्या ये हो गई, इससे जो है ये कितना अधिक है? 332 अधिक है। बस लिख दिया हमने। Three x plus three minus x minus one equal to three three two. इन दोनों को माइनस कीजिए तो टू एक्स हो जाएगा, इन दोनों को माइनस कीजिए तो कितना टू, जो कि उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, और बचेगा थ्री थ्री जीरो। टू से कट कर दीजिए आप इसे, कितना आ जाएगा वन सिक्सटी फाइव। आपसे पूछा गया कि बीच वाली, आ, बीच वाला अंक कौन सा है, तो बीच वाला अंक कौन सा है, x प्लस वन है ना, तो x प्लस वन आप करेंगे तो one sixty five plus one हो जाएगा आंसर वन सिक्सटी सिक्स। ओके, तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया तो please like, comment and share करना ना भूलें, और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको Notification मिलती रहे। धन्यवाद।